Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। और आज मैं आपके लिए ग्रीन टी की रेसिपी लेके आई हूँ। अगर आप वेट लॉस जर्नी पर है, वेट लॉस कर रहे हैं, तो आपको ग्रीन टी ज़रूर ऐड करनी चाहिए अपनी डाइट में। ग्रीन टी एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है और वेट लॉस में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। और ग्रीन टी आपने टू टाइम पीनी है, ब्रेकफास्ट के एक घंटे बाद और लंच के एक घंटे बाद। टू टाइम आपने ग्रीन टी ऐड करनी है अपनी डाइट में। ग्रीन टी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक गिलास पानी लिया है और ग्रीन टी लिया है। ये ऑर्गेनिक इंडिया की तुलसी ग्रीन टी है। आपके पास जो ग्रीन टी हो आप वो ले सकते हैं। हाफ मैंने लेमन लिया है और वन टीस्पून मैंने शहद लिया है, वन टीस्पून मैंने जीरा लिया है, वन टीस्पून मैंने सौंफ लिया है। और इनको यूज़ करके हम अपनी ग्रीन टी रेडी करेंगे। अगर इस ग्रीन टी को आप रेगुलर पियेंगे, वन मंथ तक रेगुलर पियेंगे, तो अगर आपके पेट पर एक्स्ट्रा फैट जमा हो गया है तो वो पिघल कर बाहर निकल जाएगा। एक दो दिन में आपको रिजल्ट नहीं मिलेंगे। अगर आप इसको रेगुलर पियोगे तो आपको फ़र्क दिखने लगेंगे। और यहाँ पर मैंने एक पैन में एक गिलास पानी डाल दिया है और वन टीस्पून मैंने सौंफ डाल दी है और वन टीस्पून मैंने जीरा डाल दिया है। और इसको हम बॉईल करेंगे और तब तक हम बॉईल करेंगे जब तक ये पानी हाफ ना रह जाए। ग्रीन टी वेट लॉस में तो हेल्प करती है, आपकी बॉडी को बहुत ज़्यादा हेल्दी बनाती है, आपके मेटाबॉलिज्म को बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर देती है, आपके हार्ट को हेल्दी बनाती है। और अगर आप इसको लंबे टाइम तक लेते रहेंगे तो आपके फेस पर ग्लो नज़र आने लगेगा, आपके हेयर बहुत ज़्यादा अच्छे हो जाएंगे। ग्रीन टी आपको वेट लॉस के साथ साथ बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट भी देती है, जैसे दिल की बीमारी से बचाती है, डायबिटीज़ के खतरे से बचाती है और आपके माइंड को रिलैक्स करती है, आलस को कम करती है, जिससे आप हमेशा एक्टिव बने रहते हैं। और ये देखिए, जो हमने पानी बॉईल करने रखा था वो हाफ हो चुका है और अब मैं इसमें वन टीस्पून मैंने ग्रीन टी डाल दी है। और ये प्रोसेस आपने गैस बंद करने के बाद करना है और अच्छे से मिक्स कर देंगे और फाइव मिनट के लिए इसको ढककर रख देंगे। और फाइव मिनट हो चुकी है, अब हम इसको स्ट्रेन करेंगे और स्ट्रेनर की हेल्प से हम इसको स्ट्रेन कर लेंगे। आपने ग्रीन टी इसी तरीके से बनानी है। अगर आप इंच लॉस चाहते हैं, फैट लॉस चाहते हैं, वेट लॉस चाहते हैं, तो आप इसी तरह से ग्रीन टी बनाएं। और ब्रेकफास्ट के एक घंटे के बाद और लंच के एक घंटे के बाद आपने ग्रीन टी पीनी है। और अब मैंने इसमें वन टीस्पून शहद डाल दिया है, यानी हनी डाल दिया है, और थोड़ा सा मैंने नींबू का रस डाल दिया है। अगर आप नहीं डालना चाहते तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन मैंने डाल दिया है। हनी और लेमन डालने से ग्रीन टी का टेस्ट है वो और ज़्यादा अच्छा हो जाता है। अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं, वैसे भी पी सकते हैं आप इसको। और अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर लेना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना, जिससे मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।